Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिहार झारखंड का फेमस litti chokha. आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इसे हमने बहुत ही इजी तरीके से बताया है। आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बनाने के बाद में कमेंट करके ज़रूर बताना कि रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिहार झारखंड का स्पेशल litti chokha की रेसिपी। यहाँ हम एक बर्तन में लेंगे दो कटोरी गेहूं का आटा। इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे, वैसे ऑप्शनल है वरना ये हैवी रहती है तो अजवाइन डालेंगे थोड़ा ठीक रहेगा। साथ में एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, एक बड़ा चम्मच घी और अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद में हमें इसका डो लगाना है। तो यहाँ हमने नॉर्मल पानी लिया है और उससे हमें इसका एक सॉफ्ट डो लगाना है। जैसा आप रेगुलर में रोटी के लिए लगाते हो वैसा ही आपको लगाना है। तो यहाँ ये हमारा डो लग चुका है और आप देख सकते हैं इसके ऊपर एक भी क्रैक्स नहीं है। और इतना डो लगाने में हमें एक कटोरी पानी लगा है। और हल्का सा घी लगा देते हैं ताकि ये सूखे ना, और इसको ढक देते हैं कम से कम 20 मिनट के लिए। तो यहाँ हम लिट्टी में भरने वाला सत्तू तैयार करेंगे। तो ये हमने लिया है एक कटोरी सत्तू। देखिए सत्तू चना, गेहूं और जौ को मिलाकर बनता है। इसको भूनकर इसको पीसा जाता है। पहले के समय में ये घर में ही बनता था, अब तो ये मार्केट में भी इजीली मिल जाता है। और ये काफ़ी हेल्दी भी होता है, इसका शरबत भी बनता है। नमक लेंगे स्वाद अनुसार, हरी मिर्च ली है हमने एक, और इसी के साथ में हरा धनिया। यहाँ हम लेंगे एक चम्मच अचार का मसाला, आम का अचार हो चाहे मिर्च का अचार हो, उसका आप मसाला ले लेना। और यहाँ जाएगा इसमें सरसों का तेल, तो दो चम्मच हम इसमें लेंगे सरसों का तेल। मिला लेते हैं इसे। देखिए अभी ये काफ़ी ड्राई है, तो हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी की छींटे डाल देंगे और इसे मिला लेंगे, वरना जब आप इसे भरेंगे ना तो ये फैलेगा, इसलिए हल्का सा इसको हम बदने जैसा कर लेंगे ताकि ये फैलेगा नहीं। तो जितना ज़रूरत हो उतना ही पानी लें, एक्स्ट्रा ना लें। अच्छे से मिला लिया है, आप देखिए हल्का सा ये बनने भी लगा है, बस इतना ही आपको चाहिए। तो ये हमारी फिलिंग भी तैयार हो गई है। चोखे की तैयारी करते हैं। दो टमाटर लिए हैं, एक बैंगन लिया है और दो हरी मिर्च ली हैं। मिर्च आप चाहें तो थोड़ी सी ज़्यादा भी ले सकते हैं। सबसे पहले बैंगन को कट करके देख लेते हैं थोड़ा सा, ताकि ख़राब ना हो अंदर से, तो ये ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ऑयल लगाना है इसके ऊपर। आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, चाहे तो आप सरसों का ऑयल भी ले सकते हैं।
टमाटर पर भी लगा देंगे। इससे होता क्या है, जब आप इसे भूनेंगे ना और बाद में इसका जब छिलका हटाएंगे तो बहुत आराम से निकल आता है। तो गैस पर इस तरीके से जाली रखकर आप रख दीजिए और धीमी गैस पर इसको अच्छे से भुनने देना। यदि आप इसे मीडियम फ्लेम पर या मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखेंगे, होगा क्या, बाहर से भुन जाएगा, अंदर से इसका कच्चेपन जैसा रह जाएगा। तो ये अंदर तक अच्छे से भुनना चाहिए। आपको टमाटर को भी इतना अच्छे से भूनना है कि ये अच्छे से काले पड़ जाए, क्योंकि बाहर का छिलका तो हटना ही है, तो उसको अच्छे से भुनने देना। बीच बीच में सभी तरफ से इस तरीके से घुमाते हुए धीमी गैस पर हमें इसे भूनकर तैयार करना है। तो यहाँ ये तीनों ही चीज़ें भूनकर तैयार हो गई हैं, इन्हें हम अलग कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ मैं मिर्ची को भी थोड़ा सा भून लूँगी। आप चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं, वरना यदि आप भून कर डालेंगे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये मिर्ची भी हमारी भूनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे छील लेते हैं। तो ये अभी गर्म है तो मैं इसे इस तरीके से फोक से आराम से ये छिल जाएगा। मार्केट में कई जगह chokha मिलता है, उसमें क्या करते हैं वो लोग भूनने की जगह उसको कुकर में उबाल लेते हैं फिर बनाते हैं। इसका जो एक्चुअल टेस्ट है इसके भूनने से आता है। भूनने से इसमें जो सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है भुनने की, बहुत अच्छा लगता है। तो ये मिर्च हम काट लेते हैं। यदि आप प्याज और लहसुन खाते हैं तो उससे भी आप इसके साथ में लहसुन को भून सकते हैं, प्याज को आप बारीक काट सकते हैं कच्चा ही। तो यहाँ टमाटर को हम कोशिश करते हैं थोड़ा छोटा-छोटा काट लेते हैं। तो यहाँ ये हमारे टमाटर कट कर तैयार हो गए हैं। इसमें देखिए डाला जाता है आलू। तो यहाँ हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं, जिसे हमने थोड़ा बड़ा-बड़ा इस तरीके से तोड़ लिया है और हल्का सा कर लेंगे ताकि इससे हमें मसाले का अंदाज़ा हो जाएगा। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। इसमें जाएगा फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक सबसे बेसिक चीज़ है इसमें सरसों का तेल। दो चम्मच हमने इसमें डाला है सरसों का तेल। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें आप एक चीज़ और कर सकते हैं, आप इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ ये हमारा लिट्टी के साथ खाए जाने वाला chokha बनकर तैयार हो गया है। अब लिट्टी तैयार कर लेते हैं। तो इसे हम हल्का सा नीट कर लेते हैं और जितना बड़ा आपको बनाना है उतना आप ले सकते हैं। तो यहाँ मैं इसे इस तरीके से हाथ से ही कर लूँगी। यदि आप हाथ से नहीं कर पाते हैं थोड़ा सा बेल कर भी भर सकते हैं।
तो यहाँ ये हमने इस तरीके से तैयार कर लिया है और अब इसमें हम ये सत्तू भरेंगे। तो यहाँ ये मैंने डेढ़ चम्मच लिया है और यहाँ इसे इस तरीके से अंदर से दबाते हुए बंद करना है। तो यहाँ ये हमारी पहली लिट्टी भरकर तैयार हो गई है। देखिए साइज़ आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, कम या छोटा। बाकी भरने का प्रोसेस, बनाने का प्रोसेस यही होता है। मैं आपको एक और बना के दिखा देती हूँ। ध्यान रखना इसका जो बाहर का कवर है, यानी जितना आपने ये पेड़ा लिया है वो ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए। तो यहाँ ये इस तरीके से हमने एक और तैयार कर लिया है और सत्तू भर देते हैं इसमें और इसे भी हम बंद कर देंगे। और यदि आपको लगता है एक्स्ट्रा आटा ऊपर है तो थोड़ा सा निकाल देना। तो ये भी बनकर तैयार हो गई है। मैंने आपको बड़े साइज़ में और छोटे साइज़ में दोनों तरह से लिट्टी बनाकर बता दी है। अब आपकी चॉइस है, आप जो भी बनाना चाहते हैं। इसी तरीके से हम बाकी सभी तैयार कर लेंगे। यहाँ मैंने अप्पे का पैन लिया, इसमें थोड़ा थोड़ा सा मैं घी डाल दूँगी और फ्लेम को अभी आपको रखना है मीडियम। और जैसे ये गर्म हो जाएगा ना, हम इसमें लिट्टी रख देंगे। देखिए लिट्टी बनाने के कई तरीके होते हैं। जैसे आप इसे ओवन में बना सकते हो, तंदूर में बना सकते हो। मेरे पास में ओवन भी है, तंदूर भी है, लेकिन यदि आपके पास अप्पे का पैन है तो आप उसमें भी बना सकते हो। नहीं तो आप इसे भारी तले की कढ़ाई लेना, उस पर भी आप इसको हल्का सा घी डाल के इसी तरीके से सेक लेना। और यदि आप चाहें तो इसे घी या रिफाइंड में फ्राई भी कर सकते हो। अप्पे के पैन में जब फर्स्ट टाइम में डालेंगे ना लिट्टी, तो आपको ये थोड़ा देर ढक के पकाना होगा, कम से कम तीन से चार मिनट तक। फिर आप देखेंगे लिट्टी का साइज़ बड़ा हो गया है, ये अच्छे से फूलने भी लगी है। आप इसमें क्रैक्स देखेंगे, ये क्रैक्स भी आने लगे हैं, यानी कि आपकी लिट्टी एकदम परफेक्टली बनकर तैयार हो रही है। तो इसे हम बीच-बीच में पलटते रहेंगे। अब आपको इसे नहीं ढकना है, फ्लेम को कर देना है मीडियम टू लो। यदि आपको चाहिए कि ये बाहर से हल्का सा क्रिस्पी रहे और अंदर से सॉफ्ट हो तो आपको यही करना है। स्टार्टिंग में फ्लेम को रखना है मीडियम, फिर कर देना मीडियम टू लो। और इस पर हल्का हल्का सा हम घी और लगा देंगे ताकि नीचे से भी अच्छे से सिक जाए। लिट्टी को बनाना उतना ही आसान है जितना कि आप बाटी को बनाते हैं। यदि आप लिट्टी फर्स्ट टाइम में बना रहे हैं तो भी बनाना बहुत आसान है। बाटी की तरीके से ही आपको इसे सेकना होता है। तो इसे चारों तरफ से घुमाते हुए इसी तरीके से हम हर तरफ से अच्छा क्रिस्पी गोल्डन सेक लेंगे। मैंने आपको काफ़ी सारे तरीके बता दिए। आप इसे अपने के पैन में, कढ़ाई में, तवे पर, कुकर में, जैसे भी बनाना चाहें आप इसको सेक सकते हैं। तो यहाँ ये सिक्कर तैयार हो गई है, सभी तरफ से ये परफेक्टली सिक्कर तैयार हुई है। इसी तरीके से हम बाकी सभी तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं परफेक्ट कलर आया है और सभी तरफ से अच्छे से सिक्कर तैयार हुई है। सेकंड बैच में भी हम ये थोड़ा थोड़ा सा घी डाल देंगे और इसी प्रोसेस से बाकी सभी लिट्टियाँ हम सेक कर तैयार करेंगे।
दो कटोरी आटे में सत्रह से अठारह लिट्टी बनकर तैयार होती हैं। प्रोसेस वही है, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो इन्हें भी हम पलट लेंगे और फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे और सभी तरफ से अच्छे से सेक कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ ये हमारी लिट्टियाँ सेक कर तैयार हो गई हैं। आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट लिट्टी बनी है। आप ये क्रैक्स देख सकते हैं, इससे पता चलता है कि लिट्टी अच्छी बनी है। साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं मैंने मेल्टेड घी लिया है। अब जैसे हम बाटी को करते हैं वैसे हम लिट्टी को भी करते हैं। घी में इसको अच्छे से डिबो के निकालेंगे और गर्मा गर्म लिट्टी को हम सर्व करेंगे। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो लिट्टियाँ हमारी तैयार हो गई हैं, chokha तैयार है। मार्केट में जो आपने कई जगह देखा होगा जो chokha होता है वो इससे थोड़ा सा पतला रहता है। देखिए हमने यहाँ पर एग्जैक्टली बनाया है। मार्केट में थोड़ा सा उसमें पानी ऐड किया जाता है, वो क्वांटिटी बढ़ाने के लिए किया जाता है, लेकिन हमें यहाँ क्वांटिटी के साथ साथ क्वालिटी पे भी ध्यान देना है। आपको पता होना चाहिए कि आप क्या खा रहे हो। तो यहाँ ये तैयार हो गया है हमारा बनकर litti chokha. इसे सर्व करने का एक और तरीका है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। इसे हाथों पर ऐसे लेना और फोड़ देना, जैसे आप बाटी करते हो ना दाल बाटी के साथ में, वैसे ही वो बीच में डाल देना ये थोड़ा सा घी और आप इसे सर्व कीजिए chokha के साथ में। आप इसे अपने घर पर ट्राई कीजिए, आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बनाने के बाद में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.